अमेठी में शिक्षक व उसके परिवार की गोलियों से भूनकर नृशंस तरीके से हत्या मामले में आपको बता दें कि जहां जो आरोपी था चंदन वर्मा, उसको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और मुठभेड़ के दौरान आरोपी के पैर में गोली लगी है। वहीं मृतकों के शवों का आज अंतिम संस्कार हो रहा है। हम मृतक के पैतृक गांव के पास गोलाघाट पे मौजूद हैं, जहां पर मृतक के शवों का अंतिम संस्कार हो रहा है। पहले मैं अंतिम संस्कार की आपको तस्वीरें दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए चारों शव यहाँ पे रखे हुए हैं, जिसमें से अगर बात की जाए तो सुनील कुमार, उसकी पत्नी पूनम व उसके दो मासूम बच्चों के शव यहीं पे रखे हुए। अंतिम संस्कार बाकायदा विधि विधान से जो है हिंदू रीति रिवाज से किया जा रहा है। कहीं ना कहीं जिस तरह से जो हत्याकांड हुआ था और उसके बाद जो आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हुआ था, तो कहीं ना कहीं उसके बाद जो है कल अंतिम संस्कार नहीं हो पाया था। बताया जा रहा था कि जो मृतक है उसका भाई जो है नहीं आ पाया था, जिसके चक्कर में जो है जो अंतिम संस्कार नहीं होता। वहीं आज जो है अंतिम संस्कार यहाँ पर किया जा रहा है। मौके पर मैं मौजूद हूँ। ये जो है ऊंचाहार विधानसभा क्षेत्र का गोलाघाट है, जहाँ पर अंतिम संस्कार किया जा रहा है। हमारे साथ जो है बहुजन समाज पार्टी के जिला अध्यक्ष मौजूद हैं, इनसे जानेंगे घटनाक्रम के बारे में क्या लग रहा है। जिस हिसाब से अगर देखा जाए जो जघन्य अपराध घटनाक्रम हुआ है उसमें आरोपी भी गिरफ्तार हो गया है, क्या कहना है आप लोगों का?
जी। सर, ये प्रशासन का बहुत बड़ा उपकार है कि इतनी त्वरित कार्रवाई करते हुए उन्होंने अपराधी को गिरफ्तार कर लिया है। उसके लिए हमारा पूरा परिवार, हमारे अपने जो इस दुर्घटना में हताहत हुए हैं वो परिवार हमारे अपने अभिन्न हैं। उनकी पूरी संपत्ति के साथ मैं उनको सबको, सभी प्रशासनिक अधिकारियों को धन्यवाद देता हूं। अगर इसी त्वरित कार्रवाई के अनुसार पहले अगर कार्रवाई की होती तो शायद ये दिन आज मौका देखने को ना मिलता। मैं वो पुनः आप लोगों को धन्यवाद देता हूं मीडिया बंधुओं के माध्यम से। ये बात शासन प्रशासन को कहना चाहता हूं कि जो भी इस प्रकार के दोषी व्यक्ति पाए जाते हैं उनके खिलाफ ऐसी सज़ा मुकर्रर की जाए कि ताकि उसको देख करके भविष्य में दूसरे कोई इस प्रकार की घटना को अंजाम देने की कोशिश ना करें।
ये हमारे साथ देखिए दलित नेता हैं, इनसे भी जानेंगे जो जिस तरह से घटनाक्रम हुआ और आरोपी की गिरफ्तारी भी हो गई है, अब क्या कहना है आपका?
बहुत बहुत धन्यवाद पत्रकार महोदय जी आपको और आपके चैनल को। जिस तरह से तत्काल में आपके अमेठी प्रशासन हो या रायबरेली प्रशासन ने एक्शन लिया है, अगर ये 18 तारीख को घटना हुई थी, अगर 18 तारीख को अगर वहाँ पे उसकी गिरफ्तारी हो जाती तो शायद ये इतनी बड़ी घटना ना होती, लेकिन फिर भी ये इतनी बड़ी घटना को उसने अंजाम दिया है और उसको जो दोषी था उसको अभी रात में शायद पकड़ भी लिए है प्रशासन अमेठी ने और उसके पैर में गोली भी मारी है। लेकिन मैं आपके चैनल के माध्यम से मैं बताना चाहता हूं UTTAR PRADESH सरकार को भी कि अगर आप लोग इसी तरह एक्शन ले करके इस तरह के जो दोषी हैं उनको सरेआम गोली से इनकाउंटर होना चाहिए और या बीच चौराहे पे फांसी होनी चाहिए, जिससे आने वाली पीढ़ी इस तरह की कोई घटना को अंजाम न दे। और दूसरी बात है, मैं परिवार की तरफ से और अपनी टीम की तरफ से आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि आपके चैनल के माध्यम से हमारे गरीब शोषित वंचित लोगों की आवाज़ अब प्रदेश लेवल में पहुंच रही है। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या लग रहा है जिस हिसाब से घटनाक्रम हुआ है, एक ही परिवार के चार लोगों की हत्या कर दी जाती है, लेकिन जो है आरोपी की गिरफ्तारी भी हो गई, उसका इनकाउंटर भी कर दिया गया।
अब अभी तो ऐसी जानकारी नहीं है कि इनकाउंटर हो गया। हाँ, ये जानकारी है कि उसको गिरफ्तार किया गया है। मैं जिस तरह से मुख्यमंत्री जी ने, UTTAR PRADESH के सरकार माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस तत्काल एक्शन लिया और इस पे अगर 18 तारीख अठारह आठ को जो घटना जो संगीता जो पूनम भारती थी जिसके द्वारा जो मुकदमा शहर कोतवाली में लिखाया गया था, अगर ये जो है।